नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने ऐसे तीन भोजन के विषय में बताया है जिसका ग्रहण इंसान को कभी नहीं करना चाहिए। ऐसा भोजन मनुष्य के जीवन में दुख दरिद्रता लेकर आता है और इस प्रकार का भोजन करने से इंसान की आयु कम हो सकती है। दोस्तों, हिंदू धर्म के प्राचीन शास्त्रों में हमारे जीवन को सुखी और समृद्ध बनाने के लिए कई महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। हमारे पुराणों में कई रहस्यमय बातें लिखी गई हैं जो लोगों की लंबी आयु के लिए उपयोगी हैं। गरुड़ पुराण हिंदू धर्म के 18 प्राचीन महापुराणों में से एक है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, कृपया पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना न भूलें। दोस्तों, गरुड़ पुराण में भगवान श्री कृष्ण और गरुड़ जी के संवाद का वर्णन है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को जीवन और मृत्यु के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान दिया था, जिसे हर इंसान को जानना चाहिए। गरुड़ पुराण घरेलू जीवन के संबंध में पुरुषों और महिलाओं के आचरण, विचारों, कर्तव्यों का वर्णन करता है। गरुड़ पुराण के इस प्रेत कल्प में मृत्यु से पहले लिए गए शगुन, मृत्यु के बाद किए गए श्राद्ध अनुष्ठान और मृत्यु के बाद आत्मा की जीवन यात्रा का भी वर्णन है। श्री कृष्ण ने गरुड़ जी के भोजन के संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण नियमों का वर्णन किया है। किस प्रकार का भोजन अशुद्ध और त्याज्य होता है और किस प्रकार का भोजन मनुष्य को दीर्घायु प्रदान करता है। दोस्तों, प्रभु श्री कृष्ण के अनुसार इस संसार के प्रत्येक भौतिक प्राणी को अपने शरीर को गतिमान रखने के लिए भोजन करना पड़ता है। भोजन के बिना शरीर को ऊर्जा नहीं मिल सकती। उसके शरीर के सभी अंगों को भोजन से ऊर्जा मिलती है। लेकिन शास्त्रों में वर्णित महत्वपूर्ण नियमों का भी भोजन करते समय अवश्य ही पालन करना चाहिए। शास्त्रों में बताए गए नियमों के अनुसार भोजन करने वाला मनुष्य दीर्घायु हो जाता है, साथ ही उसे सुंदर रूप की भी प्राप्ति होती है। शास्त्र नियमों का पालन करते हुए भोजन करने से समस्त देवी देवता भी संतुष्ट होते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। साथ ही मां अन्नपूर्णा तथा देवी लक्ष्मी की भी कृपा मनुष्य पर बनी रहती है, जिससे उसे जीवन में कभी धन और धन की कमी नहीं रहती है। भगवान श्री कृष्ण ने गरुड़ जी को तीन प्रकार के भोजन के बारे में बताया है। जो भोजन मनुष्य को कभी खाना नहीं चाहिए, ऐसा भोजन मनुष्य के शरीर में रोग उत्पन्न करता है, उसके शरीर के अंगों को क्षीण तथा कमजोर बनाता है और ऐसा व्यक्ति जवानी में ही बूढ़ा दिखाई देने लगता है। ऐसा भोजन श्राप के समान ही होता है, जिसका ग्रहण करने से व्यक्ति को शारीरिक तथा मानसिक परेशानी का सामना करना पड़ता है। श्री कृष्ण के अनुसार ऐसा श्रापित भोजन केवल प्रेतों के लिए होता है। यदि मनुष्य भूल से भी ऐसे भोजन को ग्रहण कर लेता है तो कम समय में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। आइए जान लेते हैं भगवान श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य के लिए किस प्रकार का भोजन वर्जित है और भोजन करते समय कौन से महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, मनुष्य को हमेशा अपनी पांच अंगों को साफ करके ही भोजन करना चाहिए।
दोनों पैरों को तथा दोनों हाथों को और अपने मुख को जल से अच्छी तरह से स्वच्छ करके ही भोजन करना उचित होता है। इससे मनुष्य के शरीर से रोग दूर रहते हैं और व्यक्ति दीर्घायु बन जाता है। भोजन शुरू करने से पूर्व उस भोजन के लिए भगवान को धन्यवाद देना चाहिए और संसार के समस्त प्राणियों को भोजन प्रदान करने की प्रार्थना करनी चाहिए। इस प्रकार से अन्न देवता को प्रणाम करके भोजन करने से मनुष्य को कोई पाप नहीं लगता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को भोजन करते समय अधिक वार्तालाप नहीं करना चाहिए। प्रथम तीन निवाले ग्रहण करते समय बोलना नहीं चाहिए। जब मनुष्य गुस्से में हो तब उसे भोजन नहीं करना चाहिए। रोते हुए अथवा हंसते हुए भी भोजन करना अनुचित होता है। इससे शरीर में विकार उत्पन्न होते हैं। भोजन करने की सर्वोत्तम स्थिति के बारे में बताते हुए श्री कृष्ण कहते हैं, जमीन पर बैठकर भोजन करना ही श्रेष्ठ होता है। इससे शरीर के अंदर की ऊष्मा पृथ्वी में प्रवेश करती है और भोजन अच्छी तरह से पच जाता है। बिस्तर पर बैठकर भोजन करने से मनुष्य के शरीर में रोग उत्पन्न होते हैं और उसकी आयु कम हो जाती है। साथ ही दहलीज पर बैठकर भी भोजन करना अनुचित होता है। इससे देवी लक्ष्मी रूठ जाती हैं। हथेली पर रखकर अथवा चलते हुए भोजन करने से मनुष्य के जीवन में दरिद्रता आती है और उसके धन का नाश हो जाता है। आइए अब जान लेते हैं मनुष्य को किस प्रकार का भोजन नहीं खाना चाहिए। सबसे पहला है जिस भोजन को कोई लांघ कर गया हो। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस भोजन के ऊपर से कोई पैर रखकर चला गया हो अथवा कोई व्यक्ति भोजन को लांघ कर गया हो, ऐसे भोजन को कभी खाना नहीं चाहिए। ऐसा भोजन अशुद्ध हो जाता है। ऐसे भोजन को पशुओं को खिला देना चाहिए। दूसरों के द्वारा लांघा गया भोजन खाने से मनुष्य की आयु कम हो जाती है और उसके शरीर में भिन्न भिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न होते हैं। दूसरे प्रकार का भोजन है जिस भोजन में बाल निकला हुआ हो। गरुड पुराण के अनुसार यदि भोजन में बाल निकल आता है तो ऐसा भोजन त्याज्य हो जाता है। यदि अंत में बाल निकलता है तो उसे ईश्वर को कभी प्रसाद के रूप में नहीं चढ़ाना चाहिए और न ही स्वयं खाना चाहिए। ऐसा भोजन प्रेतों को प्राप्त हो जाता है। तीसरे प्रकार का भोजन है जो दूसरों को परोसा हुआ हो। श्री कृष्ण कहते हैं, मनुष्य को दूसरों के लिए परोसा हुआ भोजन भी नहीं खाना चाहिए। जो मनुष्य दूसरों का भोजन छीन के खाता है अथवा किसी को बिना दिए ही स्वयं उस अन्न का उपभोग करता है, उससे देवी अन्नपूर्णा रुष्ट हो जाती है। भोजन सभी में बांटकर खाना चाहिए। दूसरों के हिस्से का भोजन करने से मनुष्य के पुण्य कर्म नष्ट हो जाते हैं। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि भगवान श्री कृष्ण ने बताए हुए भोजन करने के तीन प्रकार की दी गई जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.